एक गांव में दो जुड़वा बहने, सीमा और नेहा रहती थी। दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करती थी। लेकिन उनकी आदते और स्वभाब बिल्कुल अलग थे। सीमा शांत और समझदार थी, जबकि नेहा चंचल और शरारती थी। फिर भी दोनों का आपस में गहरा लगाव था और वे एक दूसरे के बिना कुछ भी नहीं करती थी। एक दिन गांव में मेला लगा, दोनों बहने मेले में जाने के लिए उतसाहित थी। मेला देखने के बाद नेहा को एक गुडिया बहुत पसंद आई, लेकिन उसके पास प समय अचानक नेहा भीर में खो गई। सीमा ने इधर उधर देखा, लेकिन नेहा कहीं नहीं दिखी। घबराय सीमा ने गांव वालों से मदद मानगी, लेकिन नेहा का कोई पता नहीं चल रहा था। इसी बीच नेहा भी डर गई थी और उसे समझ नहीं आ रहा था कि वह क्य करें। तभी एक बूरी औरत में नेहा को देखा और उसे घर तक पहुचाने का वादा किया। बूरी औरत में नेहा को सुरक्षित उसके घर पहुचा दिया, जहां सीमा उसे देखकर बहुत खुश हो गई। इस घटना के बाद दोनों बहने और भी ज्यादा करीब आ गई और उन्होंने ये सीख लिया कि चाहि कुछ भी हो एक दूसरे का साथ कभी नहीं छोड़ना चाहिए। एक गाव में दो जुड़वा बहने, सीमा और नेहा रहती थी। दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करती थी, लेकिन उनकी आदतें और स्वभाब बिलकुल अलग थे सीमा शांद और समझदार थी, जबकि नेहा चंचल और शरार्दी थी। फिर भी दोनों का आपस में गहरा लगाव था और वे एक दूसरे के बिना कुछ भी नहीं करती थी। एक दिन गाम में नेला लगा, दोनों बहने मेले में जाने के लिए उपसाहिद थी। नेला नेहा को एक गुडिया बहुत पसंद आई, लेकिन उसके पास पैसे नहीं थे। सीमा ने अपनी सारी जमा की हुई पैसे देगर नेहा के लिए वो गुडिया खरी दी। नेहा बहुत खुश हुई और उसमें पास पैसे नहीं थे।